Welcome to INEXT exam. आज है 6 जनवरी 2023 और 6 जनवरी 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में दिसंबर 2022 में सबसे अधिक बेरोजगारी दर्ज की गई है? तो अभी हरियाणा में दिसंबर 2022 में सबसे अधिक बेरोजगारी दर दर्ज की गई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एक्चुअल में centre for monitoring the Indian economy की एक रिपोर्ट आई है। इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग पिछले 16 महीनों में देश में सबसे अधिक बेरोजगारी दर दर्ज की गई। ये कितनी रही है? 8.3%। ये मैंने आपको कल बताया था। और इसमें भी सबसे अधिक बेरोजगारी दर हरियाणा में दर्ज की गई। हरियाणा में कितनी दर्ज की गई है? 37.4%। हरियाणा में सबसे अधिक बेरोजगारी दर्ज की गई है। दूसरे नंबर पर राजस्थान है, राजस्थान में 28.5% रही है। और तीसरे पे है दिल्ली, दिल्ली में 20.8% दर्ज की गई। अब हरियाणा में सबसे अधिक बेरोजगारी दर्ज की गई है तो ये है मैप में हरियाणा। हरियाणा की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। हरियाणा के चीफ मिनिस्टर कौन है? मनोहर लाल खट्टर। और हरियाणा के गवर्नर कौन है? बंडारू दत्तात्रेय। अभी हरियाणा की टीम ने 48वीं नेशनल जूनियर वॉलीबॉल चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है। हरियाणा की क्रिकेट बधिर टीम ने टी ट्वेंटी राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2022 ट्रॉफी जीती है। अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन अभी कुरुक्षेत्र में किया जाएगा। इंडियन बायोलॉजिकल डाटा सेंटर का उद्घाटन हरियाणा में किया गया। India agri business best state award Haryana ने जीता है। अच्छा, हरियाणा में कालेश्वर नेशनल पार्क है, सुल्तानपुर नेशनल पार्क है, खोली रेतान वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बीर शिकारगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नाहर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, चिलचिला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और खप्परबास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। अच्छा, हरियाणा गवर्नमेंट ने पालतू कुत्तों के रजिस्ट्रेशन को अनिवार्य कर दिया है। इतना आप हरियाणा के बारे में याद रखिए। अच्छा, आज के इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो।
आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने चीन के सहयोग से पोखरा रीजनल इंटरनेशनल एयरपोर्ट का उद्घाटन किया है? तो अभी नेपाल ने चीन के सहयोग से पोखरा रीजनल इंटरनेशनल एयरपोर्ट का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब ये उद्घाटन नेपाल ने किया तो ये है मैप में नेपाल। नेपाल की कैपिटल क्या है? काठमांडू। नेपाल की करेंसी क्या है? नेपाली रुपया। नेपाल के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? पुष्प कमल दहल प्रचंड। और नेपाल की प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? विद्या देवी भंडारी। अच्छा, अभी नेपाल संयुक्त राष्ट्र के शांति निर्माण आयोग का सदस्य बना है। सीएसी राजीव कुमार को नेपाल के चुनाव के लिए अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षक के रूप में आमंत्रित किया गया। क्रिकेटर मनोज प्रभाकर को नेपाल क्रिकेट टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया गया। भारत और नेपाल के बीच भारत गौरव पर्यटक ट्रेन को हरी झंडी दिखाई गई। अच्छा, इंडिया और नेपाल के बीच में कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है? तो इंडिया और नेपाल के बीच में होती है सूर्य किरण नाम की डिफेंस एक्सरसाइज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी वाराणसी से कहां तक दुनिया के सबसे लंबे क्रूज गंगा विलास को लॉन्च करेंगे? तो वाराणसी से असम के डिब्रूगढ़ तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दुनिया के सबसे लंबे क्रूज गंगा विलास को लॉन्च करेंगे। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये वाराणसी से डिब्रूगढ़ तक चलेगा और ये भारत और बांग्लादेश की नदियों के माध्यम से पूरा क्रूज यात्रा करेगा। तो ये दुनिया का सबसे लंबा क्रूज होगा। इसका नाम आप याद रखिए, गंगा विलास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहां इमोइनु इरप्ता महोत्सव मनाया गया? तो अभी मणिपुर में इमोइनु इरप्ता महोत्सव मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। यह एक सांस्कृतिक अनुष्ठान का भाग है और इसे मणिपुर में मनाया जाता है। अब मणिपुर, तो यह है मैप में मणिपुर। मणिपुर की कैपिटल क्या है? इम्फाल। मणिपुर के चीफ मिनिस्टर कौन है? एन बीरेन सिंह। और मणिपुर के गवर्नर कौन है? ला गणेशन। अभी पूर्वोत्तर ओलंपिक खेलों में मणिपुर लगातार दूसरी बार टॉप पर रहा है। अमूर फाल्कन फेस्टिवल का सातवां संस्करण मणिपुर में मनाया गया। इम्फाल में आम लोगों की शिकायत के लिए सीएम द हैसी पोर्टल का शुभारंभ हुआ। खोंगजोंग दिवस ये मणिपुर में 23 अप्रैल को मनाया गया। और पूर्वोत्तर का सबसे ऊंचा राष्ट्रीय ध्वज जिसकी ऊंचाई है फीट ये मणिपुर के बिष्णुपुर जिले में फहराया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कुलदीप सिंह पठानिया किस राज्य की विधानसभा के अगले स्पीकर नियुक्त हुए हैं? तो कुलदीप सिंह पठानिया ये पाँच बार के विधायक हैं और अभी ये हिमाचल प्रदेश की विधानसभा के अगले स्पीकर नियुक्त हुए हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं पाँच बार के विधायक कुलदीप सिंह पठानिया और यही हिमाचल प्रदेश विधानसभा के अगले स्पीकर अपॉइंट हुए हैं। अब हिमाचल प्रदेश, तो ये है मैप में हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? शिमला। हिमाचल प्रदेश के नए चीफ मिनिस्टर कौन बने हैं? सुखविंदर सिंह सुक्खू। और हिमाचल प्रदेश की गवर्नर कौन है? राजेंद्र अरलेकर। अभी हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने सुखाश्रय सहायता कोष लॉन्च किया। ये असहाय बच्चों और असहाय महिलाओं के लिए है। ये 101 करोड़ रुपए का सुखाश्रय सहायता कोष है, जिसमें कांग्रेस के सभी विधायक और मंत्री अपने पहले महीने की सैलरी डोनेट करेंगे। अच्छा, हिमाचल प्रदेश में दुनिया का सबसे ऊँचा मतदान केंद्र टसीगंग बना। हिमाचल प्रदेश में देश के प्रथम मतदाता श्याम शरण नेगी ने मतदान किया और मतदान के अगले दिन इनका निधन हो गया। हिमाचल प्रदेश सरकार ने हिमकैड नाम की एक नई योजना शुरू की। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने पुलिस की सहायता के लिए सत्यनिष्ठा ऐप लॉन्च किया। हिमाचल प्रदेश में ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है, पिन वैली नेशनल पार्क है, थिर गंगा नेशनल पार्क है। इतना आप हिमाचल प्रदेश के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वाल्टर कनिंघम का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो वाल्टर कनिंघम ये एक अंतरिक्ष यात्री थे और अभी इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। नासा के अपोलो सेवन मिशन में अंतिम जीवित यात्री थे ये वाल्टर कनिंघम और अभी 90 वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया। नासा का जो अपोलो सेवन मिशन था उसके ये इकलौते जीवित यात्री थे और अब इनका निधन हुआ है। अब नासा यानी कि National Aeronautics and Space Administration, इसकी स्थापना कब हुई? 1958 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? वॉशिंगटन डीसी में। और नासा के प्रेजेंट टाइम पे एडमिनिस्ट्रेटर कौन है? Bill Nelson. नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश ने नई दिल्ली में छत्तीसवीं सामरिक वार्ता आयोजित की है? तो अभी अपने देश भारत और फ्रांस ने नई दिल्ली में छत्तीसवीं सामरिक वार्ता आयोजित की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब फ्रांस, तो ये है मैप में फ्रांस। फ्रांस की कैपिटल क्या है? पेरिस। फ्रांस की करेंसी क्या है? यूरो। और फ्रांस के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? Emmanuel Macron.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में वॉल ऑफ पीस म्यूरल बनी है? तो अभी केरल में वॉल ऑफ पीस म्यूरल बनी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये 700 फीट लंबी एक दीवार है और इस पर 250 भाषाओं में, दुनिया की 250 भाषाओं में शांति शब्द लिखा हुआ है। अब केरल, तो ये है मैप में केरल। केरल की कैपिटल क्या है? तिरुवनंतपुरम। केरल के चीफ मिनिस्टर कौन है? पिनरई विजयन। और केरल के गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। अच्छा, अभी केरल में भारतीय पुस्तकालय कांग्रेस का उद्घाटन किया गया। केरल सरकार ने मल्लिका साराभाई को केरल कला मंडल का कुलपति नियुक्त किया। केरल ने वर्ल्ड ट्रैवल मार्ट में रेस्पॉन्सिबल टूरिज्म ग्लोबल अवार्ड जीता है। केरल सरकार स्टार्टअप को तकनीकी लाइसेंस लागत की प्रतिपूर्ति करेगी। पूरे राज्य में सोने की एक समान कीमत वाला राज्य केरल बना है। केरल ने सर्वश्रेष्ठ सार्वजनिक परिवहन सेवाओं के लिए केंद्र सरकार का पुरस्कार जीता है। केरल में शांत घाटी है, पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य है। अच्छा, केरल में अनाईमुड़ी सोलर नेशनल पार्क है, मत्तिकेट्टम सोलर नेशनल पार्क है और साइलेंट वैली नेशनल पार्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने एशियाई डाक संघ का नेतृत्व संभाला है? तो इसी महीने अपने देश भारत ने एशियाई डाक संघ का नेतृत्व संभाला। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। और ये जो एशियाई डाक संघ है इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? तो इसका हेडक्वार्टर है बैंकॉक में। कहां पे? बैंकॉक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मेगा ग्रीन प्रोजेक्ट का समर्थन करने के लिए कौन सा राज्य ग्रीन क्लाइमेट फंड स्थापित करेगा? तो अभी मेगा ग्रीन प्रोजेक्ट का समर्थन करने के लिए तमिलनाडु ग्रीन क्लाइमेट फंड स्थापित करेगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये एक हजार करोड़ रुपए का फंड होगा। अब इसको तमिलनाडु स्थापित करेगा तो यह है मैप में तमिलनाडु। तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? चेन्नई। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है? एम के स्टालिन। और तमिलनाडु के गवर्नर कौन है? आर एन रवि। अभी आरटीआई जवाबदेही में सबसे खराब प्रदर्शन करने वाला राज्य तमिलनाडु रहा है। तमिलनाडु सरकार ने नीलगिरी तहर के संरक्षण के लिए परियोजना शुरू की है। तमिलनाडु सरकार ने पढ़ने को बढ़ावा देने के लिए फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी योजना शुरू की। अच्छा, खाद्य सुरक्षा सूचकांक में तमिलनाडु टॉप पर रहा है। पूरे देश में मछलियों का सबसे बड़ा उत्पादक तमिलनाडु है। फलों का सबसे बड़ा उत्पादक आंध्र प्रदेश है। सब्जियों का सबसे बड़ा उत्पादक उत्तर प्रदेश है। अच्छा, तमिलनाडु में जल्लीकट्टू का आयोजन किया जाता है। तमिलनाडु में आद्यपुरम त्योहार मनाया जाता है और तमिलनाडु ने तमिल थाई बस्तु को अपना राजकीय गीत घोषित किया है। तमिलनाडु में सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व है, इसे अभी टी एक्स टू अवार्ड मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में छियालीसवें अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता पुस्तक मेले का थीम देश कौन सा बना है? तो छियालीसवें अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता पुस्तक मेले का थीम देश बना है स्पेन। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। अब स्पेन बना है तो यह है मैप में स्पेन। स्पेन की कैपिटल क्या है? मैड्रिड। स्पेन की करेंसी क्या है? यूरो। और स्पेन के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? पेड्रो संचेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के तहत कौन सी राज्य सरकार एक वर्ष के लिए मुफ्त चावल प्रदान करेगी? तो राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के तहत अभी उड़ीसा सरकार बीपीएल कार्ड धारकों को एक वर्ष तक मुफ्त चावल प्रदान करेगी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। पाँच किलो चावल एक वर्ष तक मुफ्त मिलेंगे। अब उड़ीसा प्रदान करेगी तो यह है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल है भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर है नवीन पटनायक और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में है व्हीलर द्वीप और व्हीलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस ये एक अप्रैल को मनाया जाता है। अभी विंटेज वाहनों के लिए अलग पंजीकरण वाला राज्य उड़ीसा बना है। उड़ीसा सरकार ने लंपी त्वचा रोग का निःशुल्क टीकाकरण करने की घोषणा की है। उड़ीसा सरकार ने राज्य को 2023 तक स्लम मुक्त बनाने की घोषणा की। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना की शुरुआत की। उड़ीसा सरकार ने 10 नवंबर को बाजरा दिवस के रूप में मनाया है और बाजी राउत राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट का उद्घाटन उड़ीसा में हुआ। अच्छा, उड़ीसा में सुनावेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोठागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बैसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, गहिर मठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और चिल्का लेक है। चिल्का लेक भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। उड़ीसा में रसेकुलिया बीच है, गोल्डन बीच है। उड़ीसा में लिंगराज टेम्पल है, कोणार्क टेम्पल है और जगन्नाथ टेम्पल है। इतना आपको उड़ीसा के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रपति मुर्मू ने कहा भारत स्काउट्स एंड गाइड्स के 18 में राष्ट्रीय जम्बोरे का उद्घाटन किया है? तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने अभी राजस्थान के पाली में भारत स्काउट एंड गाइड्स के 18 में राष्ट्रीय जम्बोरे का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने दीदीर सुरक्षा कवच अभियान शुरू किया है? तो अभी की चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी ने दीदीर सुरक्षा कवच अभियान शुरू किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। पश्चिम बंगाल में इसी साल पंचायत चुनाव होने हैं और इसी के लिए ये दीदीर सुरक्षा कवच अभियान पश्चिम बंगाल की चीफ मिनिस्टर ने शुरू किया है। अब पश्चिम बंगाल तो ये है मैप में पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल की कैपिटल क्या है? कोलकाता। और कोलकाता किस नदी के किनारे स्थित है? हुगली नदी के किनारे स्थित है। पश्चिम बंगाल की चीफ मिनिस्टर है ममता बनर्जी और पश्चिम बंगाल के गवर्नर कौन है? सी बी आनंदा बोस। कौन है? सी बी आनंदा बोस। अच्छा, अभी प्रधानमंत्री मोदी ने कोलकाता में राष्ट्रीय जल और स्वच्छता संस्थान का उद्घाटन किया है। पश्चिम बंगाल सरकार ने निजी भूमि पर लघु खनिज खनन की अनुमति दी है और डॉक्टर सी बी आनंदा बोस को पश्चिम बंगाल का अभी नया राज्यपाल नियुक्त किया गया है। अच्छा, पश्चिम बंगाल में रायगंज वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, महानंदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, सजना खली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और अंतर्राष्ट्रीय समुद्री भोजन शो का आयोजन पश्चिम बंगाल में किया गया। और भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो सेवा अभी कोलकाता में शुरू होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जेसन मू को किस बैंक ने सीईओ के रूप में नियुक्त किया है? तो अभी बैंक ऑफ सिंगापुर ने जेसन मू को अपना सीईओ अपॉइंट किया। तो उस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं जेसन मू और इन्हीं को बैंक ऑफ सिंगापुर ने अपना सीईओ अपॉइंट किया है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में विंटेज वाहनों के लिए अलग पंजीकरण करने वाला पहला राज्य कौन सा बना? तो अभी उड़ीसा विंटेज वाहनों के लिए अलग पंजीकरण करने वाला पहला राज्य बना। यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में कहां गान नगाई उत्सव मनाया गया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh RC, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आरसी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज के इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। INEXT EXAM always with you. Thanks for watching.